हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Study Circle 24 में। तो डियर स्टूडेंट्स, आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं छत्तीसगढ़ माध्यमिक शिक्षा मंडल के द्वारा जो आपका october महीने का assignment है उसका आंसर। तो चलिए देख लेते हैं आज का ये वीडियो कक्षा बारहवीं विषय जीव विज्ञान यानी biology के लिए है। तो चलिए देखते हैं आपको क्या क्या प्रश्न दिए गए हैं, उसके उत्तर को कैसे लिखने हैं। डियर स्टूडेंट्स, यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन का बटन जरूर प्रेस करें जिससे कि आपको आपके assignment से संबंधित सारी जानकारी समय से मिलती रहे। ओके, तो चलिए देखते हैं, आपको हमारे चैनल पर सारे assignment के आंसर मिल जाएंगे। ओके, तो चलिए पहला प्रश्न देखते हैं, डीएनए अणु को आरएनए की तुलना में अच्छा अनुवांशिक पदार्थ माना गया है क्यों? ठीक है, तो इसके आंसर को आप यहाँ से आसानी से नोट कर सकते हैं। ठीक है, वीडियो को पॉज करके आप इसको लिख लीजिएगा। दूसरा प्रश्न अगर देखें तो अनुवांशिक कोड क्या है, अनुवांशिक कोड के कोई दो विशेषताएं लिखना है आपको, तो यहाँ से इसके विशेषताएं को आप लिखेंगे। ठीक है, और अब इसके बाद डियर स्टूडेंट्स, आपको यदि इसका पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ओके, Study Circle 24 आप टेलीग्राम पे सर्च करेंगे तो आप वहां से भी ज्वाइन कर सकते हैं। नेक्स्ट, अब यहाँ तक इसको स्क्रीनशॉट करके आप लिख सकते हैं। तीसरा प्रश्न देख लीजिए, टी आर एन ए और एम आर एन ए और राइबोसोमल आर एन ए में अंतर स्पष्ट करना है, तो आप यहाँ से इसके अंतर को भी लिख लेंगे। ठीक है, इसको अगर आप आसानी के साथ लिखना चाहते हैं तो स्क्रीनशॉट ले, लेकर आप सारे प्रश्नों के उत्तर को आसानी के साथ लिख लीजिए। ओके, ये आपका यह कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट, अब अगला प्रश्न देख लीजिए, आपके पास प्रश्न है, कैंसर कोशिका सामान्य कोशिका से कैसे अलग है? ठीक है, तो इसमें पॉइंट वाइज आपको लिखना है। ठीक है, कौन कौन से हैं अंतर उसे आप लिख लीजिएगा, तीन पॉइंट बना लीजिए। ओके, अब अगला प्रश्न देख लीजिए, निम्नलिखित रोगों के रोगजनक संक्रमण तथा संलक्षणों का संक्षिप्त वर्णन करना है। पहला है अमीबता। ठीक है, तो उसका देखिए आपको टिप्पणी करना तो थोड़े बहुत उसके बारे में लिखना पड़ेगा। ठीक है, तो यहाँ पास भी इसके संक्रमण के बारे में बताइए, फिर इसका संलक्षण क्या है उसको बताना है आपको। ठीक है, फिर इसके बाद दूसरा पॉइंट दिया हुआ है हैज़ा दिया हुआ है। ठीक है, हैज़ा का भी संक्रमण बताना है आपको, फिर उसके संलक्षण बताना है। फिर इसके बाद फिर मलेरिया है, आप वीडियो को पॉज करके इसकी नोट करेंगे। फिर इसके बाद मलेरिया है, मलेरिया का रोगजनक, फिर उसके बाद संक्रमण, उसके बारे में लिखिए। और फिर इसके बाद आपको यहाँ से नेक्स्ट ये कंप्लीट हो जाएगा। फिर प्रोटीन संश्लेषण, ये आखिरी प्रश्न है, प्रोटीन संश्लेषण को विस्तार से समझाइए। डियर स्टूडेंट, आपको और भी जो चैनल बचे हुए हैं हमारे चैनल पर और भी सब्जेक्ट के assignment के, तो सारे assignment आपको एक दो दिन के अंदर प्रोवाइड करा दिया जाएगा, ठीक है। तो आप चैनल के साथ बने रहें, ओके। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you and best of luck.